Hello everyone, welcome to Splendid Moms. कैसे हैं आप सब? Welcome to hindi maathra series. इसमें हम देखेंगे आज lesson number 8 and lesson number 9, ए और आई मात्रा। प्रीवियस लेसन्स में हमने कवर किया टिल रू, टिल लेसन नंबर 7, अ की मात्रा से लेकर रू तक हमने देखा था। आज हम देखेंगे lesson number 8 and lesson number 9। सो यहाँ पे है लेसन नंबर 8, ए की मात्रा। सबसे पहले हमेशा जब भी आप मात्रा सिखा रहे हैं तो मात्रा किस तरह से लिखना है ये प्रैक्टिस करवाना ज़रूरी होता है। प्रीवियस लेसन्स में भी हमने यही किया था। तो यहाँ पे फर्स्ट सेक्शन, फर्स्ट टाइम हम बच्चे को मात्रा कैसे लिखते हैं ये दिखाएंगे और उनको लिखना सिखाएंगे। Then next है ए की मात्रा के कुछ शब्द। ब ए की मात्रा बे, टी बेटी, ट को बड़ी ई की मात्रा, सो बेटी बेटी, बेर, खेल, मेल एंड सवेरा। इन सारे वर्ड्स को बच्चे को पढ़ना और लिखना आना है। अगर आप डिक्टेशन भी दें तो बच्चे को ये वर्ड्स लिखनी आनी चाहिए। मात्राएं जब सिखाते हैं hindi की तो इसी तरह से सिखाते हैं, एक एक मात्रा की एक एक लेसन होती है। आज हम देख रहे हैं लेसन नंबर 8। तो एक ही मात्रा के कुछ वर्ड्स यहाँ पे हैं। इसके बाद बारी है हर व्यंजन के अक्षर पे एक ही मात्रा कैसे लगाते हैं और कैसे पढ़ते हैं ये सिखाने की। तो यहाँ पे सारे जो व्यंजन के अक्षर होते हैं हर अक्षर पे एक ही मात्रा लिखना बच्चे को प्रैक्टिस करवाना है। कैसे पढ़ना है ये भी आपको प्रैक्टिस करवानी है। क एक ही मात्रा के, ख एक ही मात्रा खे, इस तरह से। इसके बाद नेक्स्ट सेक्शन है चित्र के नाम लिखिए। कुछ पिक्चर्स हैं यहाँ पे, उनके नाम बच्चे को देखकर लिखना है, hindi में लिखना है। सो एप्पल को हम hindi में सेब कहते हैं, तो सब एक ही मात्रा सेब। नेक्स्ट है पेड़, केला, बेल एंड करेला। तो ये पांच पिक्चर्स है और पिक्चर के नेम्स बच्चे को लिखना आप प्रैक्टिस करवाइए, पढ़ना और लिखना। इससे क्या है ना, hindi की जो वोकेबलरी है, hindi के वर्ड्स है वो भी बच्चे सीखते हैं। वरना हम जनरली बच्चे को, अ, एप्पल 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 इस तरह से सिखाते हैं, बनाना बनाना इस तरह से सिखाते हैं। तो hindi के वर्ड्स सीखने में इस तरह की एक्सरसाइजेस हेल्प करती हैं। नेक्स्ट है फिफ्थ जी, यहाँ पर हमें अक्षरों को मिलाकर शब्द बनाने हैं। सो र एक ही मात्रा, रे ल रेल, खेल, मेल, तेल। तो इस तरह से वर्ड्स लिखनी है। ये भी एक तरह की एक्सरसाइज है जो लेसन के एंड में होती है class1 में, जब बच्चे मात्रा सीखते हैं। इस तरह की एक्सरसाइज का, अ, मकसद ये होता है कि बच्चे न्यू वर्ड्स पढ़ना और लिखना सीखें hindi वोकेबलरी सीखने के लिए।
इसके बाद इन दी एंड यहाँ पे एक और एक्सरसाइज है, चित्र को इसके नाम से जोड़ो, यानी पिक्चर्स के नेम्स यहाँ पे और पिक्चर्स यहाँ पे, चित्र यहाँ पे, जिनको मैच बच्चे को करना है। सेब, पेड़, केला, बेल, करेला। तो क्या होता है ना, लेसन में बच्चों को चित्र के नेम देते हैं और चित्र के नाम लिखना सिखाते हैं। तो एग्ज़ाम में इस तरह मैचिंग भी दे सकते हैं टीचर्स, या फिर पिक्चर दे सकते हैं और पिक्चर के जो नेम है वो मिसिंग लेटर्स की तरह दे सकते हैं। अगर आपने मैंने प्रीवियस वीडियोस देखी हैं प्रीवियस मात्रा की, तो उसमें मैंने कुछ एक्सरसाइजेज इस तरह की शेयर की है, तो आपको वहाँ समझ में आया होगा कि किस तरह से बच्चे को पढ़ाना है। तो यहाँ पर भी पिक्चर दीजिए, नाम लिखने के लिए कहिए, या फिर पिक्चर्स और नेम दीजिए मैचिंग करने के लिए कहिए, या फिर पिक्चर के साथ नाम दीजिए, जैसे कि पेड़, बट पेड़ में जो है ना पे आप मिस कर दीजिए, डैश दे दीजिए और ड लिखिए और बच्चे को पे मतलब वर्ड कंप्लीट करना होता है। तो इस तरह से एक्सरसाइजेस होती हैं। तो ये था lesson number eight. Now coming to lesson number nine, आई की मात्रा। सो यहाँ पे सबसे पहले है आई शब्द, ऐनक, ऐरावत यानी एलिफेंट, ऐसा। तो ये दो दो बार तीन तीन बार प्रैक्टिस करवाइए रीडिंग एक्सरसाइज करवाने के लिए। इसके बाद है आई की मात्रा कैसे लिखना है। सी ए की मात्रा में ऊपर एक ही लाइन आती है, वेर एज आई की मात्रा में ऊपर दो इस तरह की लाइंस लगानी होती है हर अक्षर पर। तो ये थे second exercise. Then coming to third one as it is, हमको अगेन व्यंजन के जो अक्षर हैं उन सारी अक्षर को जब आई की मात्रा लगती है तो कैसे लिखना पढ़ना है ये सिखाना होता है। तो इस एक्सरसाइज का मकसद यही होता है कि कैसे प्रोनाउंस करना है ये सिखाना है। क आई की मात्रा कई, ख आई की मात्रा खई। तो इस तरह से सारे वर्ड्स को एक बार लिखना और पढ़ना उनको ज़रूर सिखाइए। Then coming to fourth exercise, यहाँ पे है कुछ वर्ड्स विथ आई मात्रा, यानी मैं, म आई की मात्रा, मैं ल मैल, पैर, पैदल, बैल, मैदान। इन वर्ड्स को बच्चे को पढ़ना और लिखना आना चाहिए। रीडिंग एक्सरसाइज ज़रूर करवाइए इन वर्ड्स की, जब बच्चे को समझ आएगा कि म पे जब आई की मात्रा लगती है तो कैसे पढ़ते हैं। तो मैदान, द आ की मात्रा, मैदान, मैदान। जितना आप रीड करवाएंगे उतना अच्छा बच्चा हिंदी सीखेगा। देन विलोप शब्द, कुछ ऑपोजिट्स यहाँ पे इंक्लूडेड है इस लेसन में। खरीदना, बेचना। नेक्स्ट है आगे पीछे, ऊपर नीचे, काला सफ़ेद, सर्दी गर्मी। इसमें वो सारे मात्रा इंक्लूडेड है जो अब तक बच्चों ने सीखी है, यानी अ आ की मात्रा से ए और आई की मात्रा तक, तो ये सारी इसमें इंक्लूडेड है। तो कुछ विलोम शब्द बच्चे class1 में सीखते हैं, उसमें से कुछ यहाँ पे हैं। देन नेक्स्ट है सार्थक शब्द, सार्थक मतलब जिस तरह के जम्बल्ड वर्ड्स होते हैं, लेटर्स इधर उधर हो जाती हैं और बच्चे को करेक्ट वर्ड लिखना होता है। हिंदी में भी इस तरह की एक्सरसाइज होती है। यहाँ पे उन्होंने मैं ना, मैं ना को इस तरह से उल्टा लिख दिया है, बच्चे को इसको करेक्ट करना है। सो इन वर्ड्स को इधर उधर करके करेक्ट वर्ड जो फॉर्म होता है वो लिखना है। सो यहाँ पे है मैना, सैर, तैर, पैदल। नेक्स्ट, अक्षरों को मिलाकर शब्द बनाइए। यहाँ पे है तैर, बैर, पैर एंड सैर। सो इन सारी एक्सरसाइज को एज इट इज़ आप बच्चे को प्रैक्टिस करवाइए जब आप उनको ये मात्राएं, ए मात्रा और आई की मात्रा सिखा रहे हैं। These are all very important class 1 के लिए। जब बच्चे मात्राएं सीखते हैं तो इसी तरह से लेसन वाइज सीखते हैं, एक एक लेसन में एक एक मात्रा वो सीखते हैं। सो, ये था आज का video with respect to lesson 8 and lesson 9, जिसमें हमने ए और आई की मात्रा हिंदी की सीखी। आई होप जब भी आप मात्राएं सिखा रही हैं ये लेसन्स आपको हेल्पफुल लगे। हेल्पफुल लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from splendid moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.